HELLO DOSTO MAI HU VIKAS और स्वागत है आप सभी का MAHARSHISTUDY में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 10 का प्रश्नावली 1.2 का क्वेश्चन नंबर 5 के बारे में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हमारा 5 दिया है कि जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या n के लिए संख्या 6 की घात में n अंक 0 पर समाप्त हो सकती है, ठीक है। तो देखिए इस तरह के अगर आपको कोई भी क्वेश्चन दे दे, ठीक है, तो देखिए उसको हम सबसे सबसे आसान तरीका क्या है, पहले इसका एक छोटा सा नियम होता है कि इसके गुणनखंड में इसके गुणनखंड में हमेशा दो गुणे पाँच आना चाहिए, ठीक है। उसके गुणनखंड में दो या पाँच एक बार या दो बार आना चाहिए, ठीक है, एक से अधिक बार या एक बार आना चाहिए, ठीक है। देखिए कैसे, अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन हम हल करते हैं, जैसे टेन, टेन है, इसका हम गुणनखंड निकालेंगे। यहाँ पर देखिए इसको करेंगे दो से पहले विभाजित करेंगे तो दो पच्चे दस आ गया। फिर इसको हम पाँच से करेंगे तो पाँच इक्यानवे में पाँच, ठीक है। तो इसको क्या लिख देंगे हम, दस बराबर में दो गुणे में पाँच, ठीक है। तो इसमें देखिए दो और पाँच आ गया, आ गया, तो ये हमारा जीरो पर समाप्त हो सकता है, ठीक है। वही अगर दस के बजाय हम कोई संख्या ले लें, मान लीजिए बारह ले लिया यहाँ पर, ठीक है, इसको अब हम दो से विभाजित कर रहे हैं, दो छक्का बारह, फिर इसको हम दो से करेंगे, दो तिया छः, फिर इसको हम तीन से करेंगे, तीन एक तीन, तो हमारा क्या आ जाएगा बारह बराबर में दो गुणे दो गुणे और ये तीन। तो इसमें देखिए दो हमारा दो बार आ जा रहा है, लेकिन पाँच एक भी बार नहीं आ रहा है। और हमारा इसमें कहता है क्या कि पाँच और दो आना जरूरी है, तभी ये जीरो पर समाप्त होगा, ठीक है। तो ये नहीं आ रहा है तो हमारा ये जीरो पर समाप्त नहीं हो सकता है, ठीक है। उसी प्रकार से हम यहाँ पर नोट में लिखेंगे, नोट में हम लिखेंगे कि कोई भी संख्या, कोई भी संख्या शून्य पर तभी समाप्त हो सकती है, हो सकती है जब उसके, जब उसके गुणनखंड में, गुणनखंड में दो गुणे पाँच आए, ठीक है। ये हम नोट में लिख देंगे। उसके बाद से देखिए, उसके बाद से इसको, इस सिक्स को हम हल करेंगे, यहाँ पर सिक्स को हल कर देंगे ताकि एग्जामिनर आपके क्वेश्चन को आसानी से समझ जाए। फिर यहाँ दो से हल करेंगे, दो तीन छः, फिर इसको तीन से तीन का नाम तीन, ठीक है। फिर लिखेंगे सिक्स बराबर में दो गुणे तीन, ठीक है। तो अब देखिए इसको आगे हम लिखेंगे कि में इसमें सिक्स को सिक्स का गुणनखंड गुणनखंड करने पर करने पर दो दो आ जा रहा है, आ जा रहा है, है। परंतु फाइव इसमें नहीं नहीं आ रहा है, अतः यह शून्य पर समाप्त नहीं हो सकता और यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए आप इसको अपने भाषा में भी लिख सकते हैं, ये तो हमने अपने भाषा में लिखा है, आप इसको अपने भाषा में भी जैसे मन वैसे लिख सकते हैं। बस केवल इसमें ये दर्शाना है कि इसमें दो आ जा रहा है लेकिन इसमें पाँच नहीं आ रहा है, यही चीज़ हमें इस यहाँ पर लिख देना है और ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।